हेलो, मैं ramprasad kushwaha आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में। और आज हम MS Word का page layout tab जो है इसके अंदर आने वाले सारे ग्रुप्स और उनके टूल्स को डिस्कस करने वाले हैं कि इनकी मदद से क्या-क्या हम कर सकते हैं तथा इनका क्या यूज होता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर है मार्जिन्स का ऑप्शन। ये पेज सेटअप ग्रुप के अंदर है। यहाँ पर तीन ग्रुप हैं, पहला है पेज सेटअप का, दूसरा है पैराग्राफ का और तीसरा है अरेंज का। एक एक करके हम इनको समझेंगे। यहाँ पर पहला टूल है मार्जिन का, दूसरा ओरिएंटेशन, तीसरा साइज का, फिर कॉलम का, फिर पेज ब्रेक्स का। तो चलिए एक एक करके सबको देखते हैं। यहाँ पर हम मार्जिन्स में क्लिक करते हैं और आप देखेंगे यहाँ पर मार्जिन नॉर्मल है, नैरो है, मॉडरेट है, वाइड है और मिरर्ड है। सबसे पहले मैंने जो सर्कल बनाया इनको हटा लेता हूँ। ये हमारे सर्कल हट गए और आप देखेंगे मार्जिन। यहाँ पर नॉर्मल में जो मार्जिन होती है वो टॉप में दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर की होती है। इसी तरह बॉटम में भी इतनी होती है। ये आप देखेंगे बॉटम में भी इतना ही छूटा हुआ है स्पेस और लेफ्ट में भी इतना सेम है और राइट में भी दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर का ही स्पेस छूटा हुआ रहता है। अगर हम नैरो की बात करें तो नैरो में ये जो ऊपर दाएँ साइड और बाएँ साइड और नीचे छोड़ने वाला स्पेस है ये एक दशमलव दो सात सेंटीमीटर का हो जाता है, ऊपर नीचे दाएं बाएं चारों तरफ। और यहाँ पर मॉडरेट, वाइड और मिरर्ड मार्जिन का ऑप्शन है। इसके अलावा अगर आप चाहें तो यहाँ पर कस्टम मार्जिन का भी यूज कर सकते हैं। कस्टम मार्जिन में जैसे मान लीजिए आपको मार्जिन छोड़ना ही नहीं तो आप इसे ज़ीरो कर दीजिए, इसे भी ज़ीरो कर दीजिए, बॉटम में भी, ये बॉटम में भी मार्जिन ज़ीरो हो गया, लेफ्ट में भी मार्जिन ये हम ज़ीरो कर देते हैं और राइट साइड में भी ज़ीरो मार्जिन कर देते हैं। और आप देखिए, आप देखिए हमारा जो डॉक्यूमेंट है इसमें कोई मार्जिन नहीं है। इस तरह से हमारा डॉक्यूमेंट प्रिंट होगा। इसलिए हम मार्जिन का यूज़ करते हैं ताकि हमारे डॉक्यूमेंट में थोड़ी-थोड़ी स्पेस रहे, जिससे हम उनको अगर हमें उनमें पिन लगानी है तो उसके लिए थोड़ा सा स्पेस उसमें होना चाहिए। अब अपनी मार्जिन को हम दोबारा से नॉर्मल कर लेते हैं। और ये तो रहा मार्जिन वाला ऑप्शन। इसके बाद हम दूसरा ओरिएंटेशन का जो कमांड है, जो टूल्स है, इसको हम डिस्कस करते हैं। यहाँ पर ओरिएंटेशन के अंदर आप देखेंगे यहाँ पर दो टूल मिलेंगे, पहला है पोर्ट्रेट का, दूसरा है लैंडस्केप का। तो जो पहला ऑप्शन है पोर्ट्रेट का, तो अभी जो आपका जो डॉक्यूमेंट है ये, ये अभी पोर्ट्रेट मोड में है।
इसके बाद दूसरे ऑप्शन में हम क्लिक करते हैं लैंडस्केप का। तो ये जो हमारा इस तरह से डॉक्यूमेंट आ जाता है लेटा हुआ, ये लैंडस्केप मोड होता है। ये पोर्ट्रेट और लैंडस्केप ये दोनों ऑप्शन कहाँ पे मिलेंगे? page layout के अंदर आपको मिलेंगे। ये बहुत ज़्यादा यूज होता है और ऑफिस वर्क में इसके बिना काम ही नहीं होता। अगर आपको अपना जो डॉक्यूमेंट है वो लेटा हुआ यानी कि लैंडस्केप मोड में प्रिंट करना है तो आपको यहीं से आकर के लैंडस्केप मोड लैंडस्केप मोड को चुनना होगा। इसके बाद हम अगला ऑप्शन डिस्कस करते हैं, यहाँ पर है साइज। आप अपने डॉक्यूमेंट को किस साइज के पेपर में प्रिंट करना चाहते हैं वो आप इस ऑप्शन की मदद से चुन सकते हैं। जैसे यहाँ पर आपको लेटर चुनना है या फिर ए फोर साइज़ का आपका पेपर है, ए फाइव साइज़ का पेपर है, तो आप इस ऑप्शन की मदद से चुन सकते हैं। इसके बाद अगला ऑप्शन है कॉलम्स का। मान लीजिए आपको दो कॉलम्स में अपना डॉक्यूमेंट लिखना है तो हम वहाँ पर कॉलम्स का यूज करेंगे। ये देखिए दो कॉलम्स, जैसे हमने यहाँ टू कॉलम्स में क्लिक किया, हमारा डॉक्यूमेंट अपने आप दो कॉलम में बट चुका है। इसके बाद कॉलम्स में थ्री कॉलम्स में हम क्लिक करेंगे और हमारा डॉक्यूमेंट अपने आप थ्री कॉलम्स में आ गया। इसके बाद कॉलम्स में यहाँ पर लेफ़्ट और यहाँ पर राइट, इनका भी हम यूज कर सकते हैं। मतलब कि जो बड़ा वाला पैराग्राफ है वो किधर रहे ये भी हम यहाँ पर डिसाइड कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं इसे वन कर देता हूँ। और अब पेज सेटअप ग्रुप के अंदर ही हम अगला ऑप्शन देखते हैं, ये है ब्रेक का। ब्रेक के अंदर आपको मिलेगा पेज ब्रेक्स का, कॉलम ब्रेक्स का और टेक्स्ट रैपिंग का। इनको एक एक करके हम समझेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ पेज ब्रेक का। मान लीजिए आपको अपना अपने डॉक्यूमेंट में सिर्फ इतना पैराग्राफ चाहिए, इसके बाद का जो पैराग्राफ है वो अगले पेज में आए, तो आप अपने कर्सर को यहाँ पर रखेंगे दूसरे पैराग्राफ के शुरुआत में सबसे पहले, और पेज ब्रेक्स में जाएंगे और यहाँ पेज ब्रेक में क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आप देखेंगे इसके डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है mark the point at which one page ends and the next page begins. मतलब यहाँ पर हमने जहाँ पर अपना कर्सर रखा है यहाँ से हमारा पेज ये वाला ख़त्म हो जाएगा और यहीं से दूसरा पेज शुरू होगा। ये हम जैसे ही क्लिक करते हैं आप देखेंगे यहाँ से ये पेज टूट गया है और यहीं से दूसरा पेज शुरू हुआ है। यही to make your document look professionally produced, यहीं से हमारा डॉक्यूमेंट टूट गया। एक बार और देखेंगे हम इसको। अब हम दूसरा देखेंगे कॉलम ब्रेक का। तो यहाँ पर हम आते हैं और themes and style also help you, यहाँ पर ये लिखा हुआ है। यहाँ पर हम अपने कर्सर को रखते हैं, पेज ब्रेक्स में जाते हैं और कॉलम ब्रेक में क्लिक करते हैं। आप देखते हैं क्या होता है।
ये देखिए हमारा जो कॉलम है इतना ये अगले पेज में चला गया। अगर कहीं भी आप बीच में रखते हैं, जैसे यहाँ पे अपने कर्सर को रखा और पेज ब्रेक्स में जाकर के कॉलम ब्रेक्स में क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे वहाँ से जो कॉलम है वो उठ करके अगले पेज में चली जाती है। इसके बाद यहाँ पर टेक्स्ट रैपिंग का है, separate text around object on web pages such as caption from body text. तो आप टेक्स्ट रैपिंग का यूज़ कर सकते हैं। पहले मैं इसको अंडू कर लेता हूँ कंट्रोल जेड दबा करके, और यहाँ पर अब टेक्स्ट रैपिंग का यूज़ करते हैं। आप देखेंगे जैसे हम टेक्स्ट रैपिंग में क्लिक करते हैं तो हमारा जो टेक्स्ट है वो उठ करके दूसरी लाइन में आ जाता है। एक बार हम फिर से दिखाते हैं आपको। यहाँ पर हम पेज ब्रेक्स में गए, टेक्स्ट रैपिंग में हमने क्लिक कर दिया और आप देखेंगे हमारा जो डॉक्यूमेंट, जैसे मान लीजिए फोकस ऑन, ये एक लाइन में नहीं आ पा रहा है तो ये अपने आप दूसरी लाइन में आ जाएगा जैसे हम इसमें क्लिक करेंगे। ये टेक्स्ट रैपिंग, ये देखिए फोकस ऑन, ऑन ऑन जो है वो नीचे आ गया। तो हम बस पैराग्राफ को सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करना क्या होता है, बस आप पैराग्राफ के अंदर या अपने कर्सर को क्लिक कर दीजिए, या फिर आप पूरे पैराग्राफ को सिलेक्ट कर सकते हैं, दोनों ऑप्शन आपके पास हैं। तो ये हुआ पेज ब्रेक्स, कॉलम ब्रेक्स और टेक्स्ट रैपिंग। यहाँ पर ब्रेक सेक्शन में next page, continuous, even, odd, इनका यूज करके भी आप पेज ब्रेक कर सकते हैं। अगला ऑप्शन हम देखेंगे। पहले हम अपने डॉक्यूमेंट को कंट्रोल के साथ जेड कर लेते हैं ताकि हमारा डॉक्यूमेंट पहले की अवस्था में आ जाए। अब यहाँ पर हम लाइन नंबर्स में देखते हैं। लाइन नंबर्स एक ऑप्शन है जिसकी मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट की हर लाइन को गिन सकते हैं और उसमें नंबर डाल सकते हैं। ये देखिए मेरा डॉक्यूमेंट है, इसमें अभी कहीं भी कोई नंबर नहीं लिखा हुआ है। लाइन नंबर्स में जाएंगे और जैसे ही हम कंटिन्यूअस में क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे वन टू थ्री फोर, ये हमारे डॉक्यूमेंट में इतनी सारी लाइंस अपने आप बन करके आ गई हैं। अब यहाँ पर हम लाइन नंबर लाइन नंबर्स में जाएंगे और देखेंगे रीस्टार्ट ईच पेज का भी ऑप्शन है, मतलब कि हर पेज में जो गिनती है वो हर पेज के लिए अलग अलग स्टार्ट होगी। यहाँ पर रीस्टार्ट ईच सेक्शन है, सप्रेस ऑफ करंट पैराग्राफ है और लाइन नंबरिंग ऑप्शन है। तो इस तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैं रीस्टार्ट ईच पेज का ईच ईच पेज में क्लिक करता हूँ, अब आप देखेंगे दूसरे पेज में ये एक से स्टार्ट होता है। तो इस तरह से आप इसका यूज कर सकते हैं। अगला ऑप्शन यहाँ पर है हाइफन का। हाइफन में ऑटोमेटिक, मैनुअल और हाइफनेशन ऑप्शन है। तो यहाँ पर मैं ऑटोमेटिक में क्लिक करूँगा। पहले मैं यहाँ पर कुछ लिख देता हूँ, जैसे मैं यहाँ पर गया वेन, और इसके बाद मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कंप्यूटर।
ये देखिए यहाँ पर जो कंप्यूटर है हमारा यहाँ पर नीचे आ गया है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर इतना थोड़ा सा जो स्पेस छूटा हुआ है यहाँ पर हमारा कंप्यूटर के कुछ शब्द आ जाएं और उसके बाद एक छोटा सा हाइफन लग जाए। तो बस यहाँ पर हम हाइफन में क्लिक करेंगे, ऑटोमेटिक में क्लिक करेंगे और आप देखेंगे कि यहाँ पर आ गया। नहीं आया क्योंकि यहाँ पर जगह कम थी। यहाँ पर हम एक अक्षर को मिटा देते हैं और आप देखते हैं यहाँ पर देखिए ये सी ओ एम लिखा है, फिर हाइफन लगा हुआ है और फिर पी यू टी ई आर लिखा हुआ है। इस तरह से आप हाइफन का यूज़ कर लेते यूज़ कर सकते हैं। एक बार और मैं यहाँ पे नन करके दिखा रहा हूँ, आप देखेंगे व्हेन के बाद यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। और जैसे ही मैं यहाँ ऑटोमेटिक में क्लिक करूँगा यहाँ सी ओ एम लिखा है और उसके बाद डैश आ गया है। तो इस तरह से आप हाइफन का यूज कर सकते हैं। अब एक बार मैं अपने डॉक्यूमेंट को क्लीन कर लेता हूँ कंट्रोल जेड करके। ये मैंने लाइंस हटा दी और ये हमारा डॉक्यूमेंट वापस से अपनी पूर्व अवस्था में आ गया है। अब मैं पैराग्राफ ग्रुप जो है इसके अंदर के सारे ऑप्शन डिस्कस करने वाला हूँ। तो सबसे पहला यहाँ पर है इंडेंट और दूसरा स्पेसिंग। तो पहले मैं इंडेंट को डिस्कस करता हूँ। इंडेंट में क्या होगा, कैसे होगा, आप इसका यूज कैसे करेंगे वो मैं बताने वाला हूँ। तो इंडेंट का यूज करने के लिए सबसे पहले आप अपना जो कर्सर है उसको किसी भी पैराग्राफ के अंदर रख दीजिए। पैराग्राफ में कहीं भी आप क्लिक कर दीजिए और उसके बाद इंडेंट में जैसे लेफ्ट है तो लेफ्ट में बस आप यहाँ पर जो नंबरिंग है इसको आगे करिए। ये आप देखिए ये इंडेंट, लेफ्ट इंडेंट यूज हो रहा है। इस तरह करके आप अपने टेक्स्ट को जो भी आपने लिखा है उसको बाएं साइड खिसका सकते हैं। लेकिन आप देखेंगे कि जो ये राइट इंडेंट है इसका यूज नहीं हो पा रहा। आप यहाँ पे कितना भी क्लिक करें लेकिन इसका यूज नहीं होगा। उसकी एक वजह है और वो ये है कि हमारा जो टेक्स्ट है, ये जो लिखा हुआ है, ये राइट अलाइन होना चाहिए। अभी ये सब कुछ लेफ्ट में अलाइन है। तो हम यहाँ पर कंट्रोल के साथ आर प्रेस करेंगे और ये राइट में अलाइन हो गया। राइट में अलाइन करने का दूसरा ऑप्शन है कि आप यहाँ पे जाइए और यहाँ पर ये लेफ़्ट अलाइन का ऑप्शन है, ये सेंटर अलाइन का ऑप्शन है और ये वाला जो ऑप्शन है ये राइट अलाइन का ऑप्शन है। तो आप यहाँ पे क्लिक करके भी अपने डॉक्यूमेंट को राइट में अलाइनमेंट दे सकते हैं। मैं फिर से आता हूँ page layout टैब में और यहाँ पर इंडेंट ये वाला जो है इसमें हमने इसे राइट अलाइन कर रखा है। आप देखिए, आप यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे आप देखिए ये राइट में ये अलाइन हो रहा है। तो इस तरह से आप इंडेंट का यूज कर सकते हैं। अब मैं कंट्रोल के साथ जेड करके इसको वापस पूर्व अवस्था में ला लेता हूँ।
इसके बाद स्पेसिंग को देखते हैं। ये जो स्पेसिंग का ऑप्शन है ये पैराग्राफ में यूज होता है। पैराग्राफ में आप देखेंगे ये पैराग्राफ है, इसके ऊपर आपको स्पेस देना है और इसके नीचे आपको स्पेस देना है, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। देखिए कैसे, बस आप अपने कर्सर को किसी भी पैराग्राफ के बीच में ले जाके छोड़ दीजिए या फिर आप इसको सिलेक्ट कर लीजिए, आपके पास दोनों ऑप्शन हैं। तो मैं बस अपने जो हमारा कर्सर है इसको बस इसके बीच में ऐसे ही मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर आप देखेंगे स्पेसिंग, यहाँ पर मैं बिफोर में क्लिक करता हूँ और आप देखेंगे पैराग्राफ के ऊपर इसके सिर की तरफ ये एक स्पेस बन रहा है। तो ये होता है पैराग्राफ में बिफोर का ऑप्शन। और अभी हमारा कर्सर यहाँ पर है। अब हम क्या करेंगे, आफ्टर में क्लिक करेंगे। आफ्टर में जैसे ही हम क्लिक करेंगे आप देखेंगे ये जो इसके नीचे वाले पैराग्राफ है ये नीचे खिसक जाएंगे और यहाँ पे आप देखिए कितना सारा स्पेस बन गया। तो ये होता है पैराग्राफ स्पेसिंग। इसका यूज आप इस तरह से कर सकते हैं। अब अगला ऑप्शन हम देखेंगे अरेंज का। ये जो अरेंज वाला ग्रुप है इसमें इतने सारे ऑप्शन हैं, इनका यूज कैसे होगा ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर देखिए, ध्यान से देखिए, यहाँ पर अभी ये सारे के सारे ऑप्शन एक्टिवेट नहीं है, ये पूरे के पूरे अभी आपको यहाँ पर ब्लर दिखेंगे, ये एक्टिव नहीं है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जो अरेंज का ऑप्शन होता है ये इमेज पे काम करता है। तो हम यहाँ पे कोई इमेज इंसर्ट कर लेंगे। हम इंसर्ट ऑप्शन में जाएंगे, शेप्स में जाएंगे और कोई यहाँ पर शेप इंसर्ट कर लेंगे। जैसे मैं यहाँ पर ये एक शेप इंसर्ट कर लिया और इसको कोई कलर दे देता हूँ। इसके बाद मैं फिर से शेप्स में जाता हूँ और एक दूसरा शेप ले लेता हूँ और इसको कोई कलर दे देता हूँ। ये एक शेप और इंसर्ट कर लेता हूँ मैं, यहाँ पे गया और एक शेप मुझे और चाहिए, यहाँ से मैं इसको ले लेता हूँ ये, और इसको भी कोई कलर दे देता हूँ, इसको कोई अच्छा सा कलर देते हैं। ये मैंने इसे कलर दे दिया। ये ये अच्छा कलर है। अब देखिए यहाँ पर हम page layout में जाते हैं और आप देखेंगे यहाँ पर सारे के सारे ऑप्शन एक्टिवेट हो गए हैं। अब यहाँ पोजीशन, इसका क्या मतलब होता है, पहले मैं एक आकृति को रखता हूँ और दो को यहाँ से हटा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने दो को हटा दिया और एक को रखता हूँ पोजीशन समझाने के लिए। पोजीशन में आप देखेंगे विद टेक्स्ट रैपिंग, यानी कि आप समाचार पत्र में देखते होंगे कि बीच में एक छोटी सी इमेज बनी हुई है और उसके चारों तरफ कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है, तो वो इस ऑप्शन की मदद से आप कर सकते हैं। यहाँ पोजीशन में आप जाएंगे और यहाँ पर इमेज बना करके दिखाया हुआ है। ये चारों तरफ आप देखेंगे लिखा हुआ है और बीच में यहाँ पर छोटा सा इमेज बनी हुई है। यहाँ पे देखेंगे तो बीच में इमेज बनी हुई है। बस इसमें आप क्लिक कर देंगे और आपकी जो इमेज है वो अपने आप बीच में आ जाएगी। तो ये होता है पोजीशन वाला ऑप्शन। इस तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अगला ऑप्शन है टेक्स्ट। यहाँ पर है रैप टेक्स्ट का। इसका यूज करके आप आपका जो टेक्स्ट है उसे इसके आसपास कर सकते हैं। जैसे मैं आप यहाँ पर चाहें तो यहाँ पर थ्रू में क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर आप देखेंगे ये जो हमारा टेक्स्ट है ये इसके चारों तरफ आ गया है। और यहाँ पर स्क्वायर में देखेंगे तो हमारा जो टेक्स्ट है वो स्क्वायर में कटा हुआ है। तो इस तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर बिहाइंड टेक्स्ट में आप देखेंगे तो जो हमारा टेक्स्ट है वो आगे है और हमारी जो आकृति है वो हमारी आकृति पीछे हो गई है। तो इस तरह से आप इसका यूज कर सकते हैं। अब मैं अपने दोनों जो हमने कट किए थे उनको मैं यहाँ पे वापस ला लेता हूँ। ये देखिए हमारे दो ऑब्जेक्ट हैं जो कि आ गए हैं। अब इसके बाद यहाँ पर मैं सबको वापस ला लेता हूँ पूर्व की अवस्था में, सो that मैं आपको सही से समझा सकूँ। ये देखिए हमने तीन यहाँ पर शेप लिए थे और अब मैं आता हूँ ब्रिंग फॉरवर्ड में। तो ब्रिंग फॉरवर्ड का ऑप्शन ये क्या होता है ये मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे मैं ये ब्लैक वाले को फ्रंट में कर लिया और जो यहाँ पर ये रेड वाला है ये पीछे है। अब मैं बस ब्रिंग फॉरवर्ड में क्लिक करूँगा और आप देखेंगे जो लाल वाला सर्कल है ये ब्लैक वाले के फ्रंट में आ जाएगा। ये देखिए ये आ गया। ये होता है ब्रिंग फॉरवर्ड। और ब्रिंग बैकवर्ड में बस मैं क्लिक करता हूँ, देखिए जो रेड वाला था ये पीछे चला गया। यहाँ पे एक छोटी सी ड्रॉप डाउन ये एरो है, इसमें आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ब्रिंग फ्रंट होता है और ब्रिंग फॉरवर्ड होता है। तो ये मैंने तीन इमेजेस ली थी। अब आप देखिए ये मैं रेड वाले में क्लिक करता हूँ और मैं यहाँ पर ब्रिंग फॉरवर्ड में क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे ये ब्लैक वाले के ऊपर आया है। ये जो हमारा त्रिभुज बना है इसके ऊपर नहीं आया है। सेंड बैक कर दिया और अब ब्रिंग फॉरवर्ड में जाके ब्रिंग टू फ्रंट में क्लिक करता हूँ। जैसे ही ब्रिंग टू फ्रंट में क्लिक करता हूँ आप देखेंगे सबसे ऊपर आ गया ये। सेंड बैक, ये एक एक स्टेप होकर के पीछे जाता है और एक एक स्टेप होकर के आगे आता है। लेकिन अब अगर आपको डायरेक्ट आगे लाना है तो आप ब्रिंग टू फ्रंट में क्लिक करेंगे और सीधा डायरेक्ट ये आगे आ जाएगा। तो ये ब्रिंग फॉरवर्ड और सेंड बैकवर्ड का ऑप्शन थे। अब यहाँ पर आप देखेंगे सिलेक्शन पैन एक ऑप्शन है।
यहाँ पे आप जैसे ही सिलेक्शन पैन में क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक सिलेक्शन पैन ओपन हो जाएगा, ये एक छोटी सी विंडो। अब आप यहाँ पे देखेंगे ऑटो शेप चार, ऑटो शेप तीन, ओवल, यहाँ पर एक छोटी सी आई बनी हुई है। इस आई में आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो डिसअपियर हो जाएंगे, गायब हो जाएंगे। तो ये जो सिलेक्शन पैन है इसका यूज यही होता है कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स से ऑब्जेक्ट्स को अगर हटाना चाहते हैं तो बस इसमें क्लिक कर दीजिए और ये जो हमने ऑब्जेक्ट्स लिए थी ऑब्जेक्ट्स गायब हो गए। आपको वापस लाना है, यहाँ सिलेक्शन पैन में क्लिक करिए और यहाँ पर आप इसमें दोबारा क्लिक कर दीजिए, ये वापस आ जाएंगे। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन है अलाइन, अलाइन लेफ्ट। जैसे ये मैं इसे यहाँ रख देता हूँ, इसे यहाँ रख देता हूँ और इसे यहाँ रख देता हूँ। अब यहाँ पर मैं अलाइन में जाता हूँ। अभी मैं इस वाले लाल वाले को सिलेक्ट किया हूँ। अलाइन में मैं क्लिक करता हूँ, अलाइन लेफ्ट। जब मैं इसको अलाइन लेफ्ट में क्लिक करूँगा तो ये जो हमारा सर्कल है यहाँ पे आ जाएगा। ये देखिए, ये यहाँ पे आ गया। यहाँ पर अलाइन सेंटर, ये बीच में आ गया। यहाँ पर अलाइन टॉप, टॉप में तो पहले से अलाइन मिडल कर देता हूँ, ये देखिए मिडल में आ गया। तो इस तरह से इसका हम यूज कर सकते हैं। उसके बाद एक और यहाँ पर आप देखेंगे ऑप्शन है ग्रुप का, ग्रुप ऑब्जेक्ट्स। यहाँ से यहाँ पर इसके डिस्क्रिप्शन में आप देखेंगे तो लिखा हुआ है join objects together to move and format them as if they were a single object. तो इसकी मदद से आप ये जो भी हमारे ऑब्जेक्ट्स हैं इनको एक ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। ये मैं सबको ला लेता हूँ यहाँ पर, और जो हमारा ब्लैक वाला ये ऑब्जेक्ट है इसको मैं पहले फ्रंट में कर लेता हूँ। ब्लैक वाले को पहले मैं सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर ब्रिंग फॉरवर्ड में क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए, इन तीनों को आपस में टच करके रखना है और तीनों को शिफ्ट के साथ सेलेक्ट कर लेना है। एक हाथ से शिफ्ट प्रेस करना है और माउस से सब में बारी बारी से क्लिक करते जाना है। अब आप देखेंगे आपका जो ग्रुप का ऑप्शन है वो हाईलाइट हो गया है और यहाँ बस आप ग्रुप में क्लिक कर दीजिए। आप देखेंगे ये तीनों इमेज एक ग्रुप बन गई। अब आप इनको जहाँ भी ले जाएंगे ये साथ में जाएंगे। अब ये जीवन भर एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ेंगे। आपको इनको फिर से अलग करना है तो बस ग्रुप में जाइए और यहाँ पे अनग्रुप में क्लिक, क्लिक, क्लिक कर दीजिए। अब ये सब अलग-अलग हो गए। अब आप इनको कहीं भी अलग-अलग करके ले जा सकते हैं। ये देखिए, ये सब अलग-अलग हो गए हैं। इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है रोटेट का। इसकी मदद से आप ये इसका देखेंगे, आप जैसे ये एक ब्लैक मुंडी है, ब्लैक छोटा सा सिर है, हेड है, इसको आप देखें इस तरह से आप फ्लिप कर सकते हैं। ये, ये इसका सिर ऊपर नीचे हो गया, इस तरह से करके आप इसको यूज कर सकते हैं।
तो ये था ms word का पेज page layout मेन्यू के अंदर आने वाले जितने भी ग्रुप थे, जितने भी इनके ऑप्शन थे, वो सब हमने डिस्कस किए। और आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। कमेंट्स करके बताइए कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। और मिलूँगा आपसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।